Hello everyone, welcome to my channel. So guys, आज की वीडियो में हम सीखेंगे बिना जोड़ वाला अंब्रेला प्लाजो बहुत ही आसान तरीके से स्टेप बाय स्टेप। जिन लोगों का अंब्रेला प्लाजो साइड से लटकता है या बीच में से उठता है, सो उन लोगों को ये वीडियो देखनी चाहिए। स्पेशली ये मैंने उन्हीं लोगों के लिए वीडियो बनाई है कि इस तरह से परफेक्ट राउंड वाला अंब्रेला प्लाजो कैसे बनाएं। तो यहाँ आप देख सकते हैं मेरा अंब्रेला प्लाजो पीछे से और आगे से पूरी तरह से गोल है, कहीं से भी उठ नहीं रहा है या फिर लटक नहीं रहा है। सो फ्रेंड्स, उम्मीद करूँगी ये वीडियो आपको पसंद आएगी और आप इस वीडियो को लाइक ज़रूर करेंगे। साथ ही साथ अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि इस तरह की यूज़फुल वीडियो हमेशा आपको मिलती रहेंगी। एंड वीडियो के रिगार्डिंग आपका कोई सवाल है, आप कुछ पूछना चाहते हैं तो आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर पूछें, मैं आपको डेफिनेटली रिप्लाई करूँगी। सो गाइज़, अंब्रेला प्लाजो की इससे आसान वीडियो आपने पहले कभी नहीं देखी होगी। तो बिना जोड़ वाला अंब्रेला प्लाजो बनाने के लिए हमने तीन मीटर फैब्रिक लेना है, जिसका अरज़ कम से कम फिफ्टी एट से सिक्सटी इंच होना चाहिए। तो मैंने यहाँ पर तीन मीटर साटन फैब्रिक लिया है। इस फैब्रिक की जो विड्थ है वो फिफ्टी एट इंच है। अब देखिए, इसके साथ मैंने जो सिंपल कुर्ती बनाई है ये मैं एक मीटर में बना रही हूँ, क्योंकि अरज़ ज़्यादा है तो अरज़ में से ही हमारी कुर्ती की चौड़ाई आ गई है। सो यहाँ से मैंने सिंपल कुर्ती कट कर ली है। अब ये जो हमारा फैब्रिक है ये मेरा तीन मीटर में भी थोड़ा कम है, क्योंकि मैं लेंथ में थर्टी सेवन इंच तैयार करूँगी तो ये इतना काफ़ी होगा। बट इससे ज़्यादा लेंथ आपको चाहिए तो आपको कम से कम तीन मीटर कपड़ा लेना होगा, जिसका अरज़ फिफ्टी एट इंच से सिक्सटी इंच तक होना चाहिए। तो यहाँ पर मैं आपको अपने कपड़े का अरज़ दिखा रही हूँ। ये देख सकते हैं आप, इसका अरज़ अट्ठावन इंच है। अगर आपके कपड़े का अरज़ कम होगा तो आपके प्लाजो में जॉइंट आएगा। सो बिना जॉइंट के लिए आपको जो अरज़ है वो ज़्यादा लेना होगा। अब देखिए, लंबाई वाली साइड से, यानी ये हमारी जो तीन मीटर की लंबाई है इसको हमने डबल कर लिया है। इसके बाद इसको इस तरह से तिकोना करके फोल्ड कर लेंगे। ये वाली जो साइड है ये हमारी बंद वाली साइड है और आगे की तरफ ये खुली साइड है जहाँ पर चार लेयर हैं। तो कपड़े को इस तरह से बिछा कर रख लेना है, इसमें कोई भी सिलवट नहीं होनी चाहिए। अब देखिए, इस वाले कॉर्नर से हमने कमर की मार्किंग करनी है। सो कमर की मार्किंग करने के लिए हम अपने हिप का मेजरमेंट लेंगे। जितना भी हमारा हिप है उसे चार से डिवाइड करेंगे और उसमें दो इंच प्लस करेंगे। सो आप जिसके लिए भी बना रहे हैं उसका हिप का मेजरमेंट लेना होगा और उसको चार में डिवाइड करना होगा, उसके बाद दो इंच उसमें प्लस करना होगा। जैसे मेरे मेजरमेंट में मैं फोर्टी हिप के लिए बना रही हूँ तो फोर्टी का फोर्थ पार्ट हुआ टेन इंच और मैंने उसमें दो इंच प्लस किया जो हो गया ट्वेल्व इंच। तो बारह इंच की गोलाई पर हमने इस कॉर्नर पर मार्किंग करनी होगी। तो देखिए, बारह इंच को हम इस तरह से रखेंगे घुमाते हुए, इंची टेप को थोड़ा सा गोल करके रखेंगे और खुली साइड में हम मार्क कर लेंगे। तो खुली साइड में यहाँ पर सोलह इंच की लेंथ पर हमने मार्किंग की है। अब इस मार्क को पीछे की तरफ फॉलो करते हुए डॉट डॉट करके हमने पहले मार्किंग कर लेनी है। इस तरह से सोलह इंच की लंबाई पर हमें बारह इंच की गोलाई अच्छे से मिल जाएगी। अब इन्हीं सब मार्क को हमने अच्छे से मिला लेना है।
इसके बाद हमने इस वाले मार्क पर अपनी लास्टिक की चौड़ाई रखनी है। यहाँ लास्टिक की चौड़ाई आप एक से लेकर दो इंच तक ले सकते हैं। जितनी भी लास्टिक की चौड़ाई होगी हमने ऊपर मार्क निकाल दिया है। उसके बाद नीचे यहाँ से हम अपने प्लाजो की रेडी लेंथ लेनी है। तो मैं थर्टी सेवन इंच पर प्लाजो की लेंथ को रेडी रखूँगी। उसमें आधा से एक इंच हम प्लस कर लेंगे। तो यहाँ मैंने अपने लेंथ की मार्किंग कर ली है। अब ये जितनी भी लेंथ आई है इस लेंथ को हम आगे फॉलो करेंगे और पहले हमने थोड़ी थोड़ी दूरी पर डॉट डॉट करके मार्किंग करनी है। सो नीचे से गोलाई परफेक्ट आए इसलिए हमने इस मार्क को ध्यान से करना है। इंच टेप बिल्कुल सीधा रखेंगे और इस तरह से मार्किंग करते जाएंगे। तो यहाँ पर मैंने साढ़े छत्तीस इंच पर मार्क किया है। अब जितनी भी हमने डॉट डॉट करके नीचे गोलाई की मार्किंग की है इन सबको आपस में मिला लेना है। तो देखिए नीचे से अगर हमारी गोलाई बिल्कुल ठीक रहेगी तो हमारा प्लाजो भी बिल्कुल नीचे से गोल रहेगा और ऊंचा नीचा नहीं होगा। इस वाले मार्क को आप इस तरह से भी कर सकते हैं जैसे मैंने आपको करके दिखाया है, या फिर डायरेक्ट आप कॉर्नर पर इंच टेप रखकर नीचे जो आपकी रेडी लेंथ है उस तरह से मार्क कर सकते हैं। तो यहाँ पर जो राउंड है बिल्कुल पूरी तरह से परफेक्ट आएगा। क्योंकि मेरे पास तीन मीटर से थोड़ा फैब्रिक कम था तो यहाँ मेरी जो लेंथ है वो 37 इंच पर रेडी हो जाएगी लास्टिक लगाने के बाद। अगर तीन मीटर में आप बना रहे हैं तो 40 इंच तक आपका ये प्लाजो रेडी हो जाएगा। अब यहाँ पर जितनी भी हमने मार्किंग की है उसकी कटिंग कर लेंगे। पहले ये गोलाई वाला पार्ट जो हमारा कमर का है इसको कट करेंगे, उसके बाद नीचे से जो घेरा है उसको कट कर लेंगे। सो फ्रेंड्स, मार्किंग करने से पहले हम अपने कपड़े को जब तिकोना शेप में बिछाएंगे तो यहाँ पर ध्यान रखेंगे अंदर वाली जो लेयर है उसमें कोई भी सिलवट या झोल नहीं होना चाहिए, अदरवाइज़ एक पार्ट छोटा और एक पार्ट बड़ा हो जाएगा। तो कपड़े की जो दोनों लेयर हैं वो बराबर इक्वली बिछनी चाहिए। तो देखिए हमने यहाँ पर कटिंग कर ली है। इसके बाद आगे की तरफ ये जो अनइक्वल फैब्रिक है यानी इस तरफ किनारी भी है तो यहाँ से कट करके हमने सीधा कर लेना है और हम किनारे को भी निकाल देंगे क्योंकि किनारे से हमारा जो प्लाजो है अंदर वाली सिलाई वो झोल आ जाता है, इसलिए हमने इसको निकाल देना है। अब बचे हुए फैब्रिक में से मैं कुर्ती के लिए स्लीव निकालूंगी, उसके बाद इसके लिए बेल्ट भी निकाल दूंगी। तो बेल्ट के लिए हमें ज़्यादा कपड़े की ज़रूरत नहीं होगी। चार इंच चौड़ी पट्टी हमने कट करनी है कमर की गोलाई के हिसाब से। तो जितना भी फैब्रिक है हम अपने प्लाजो में बेल्ट और स्लीव के लिए मैं यूज़ कर लूँगी। अब खुली वाली साइड से हमने अपने क्रॉच की गोलाई देनी है। तो यहाँ इलास्टिक की चौड़ाई जितनी भी है उतना ही इंच टेप ऊपर की तरफ निकाल देंगे। उसके बाद अपने क्रॉच की लेंथ लेंगे। तो मैं तेरह इंच ले रही हूँ। हिप का फोर्थ पार्ट प्लस टू इंच करके इस तरह से अपने क्रॉच की लेंथ लेनी है। तो देखिए आपका साइज़ कुछ भी हो सकता है, छोटा बड़ा जितना भी आए उतना मार्क कर लीजिए। इसके बाद पीछे की तरफ हम मैं ढाई इंच पर मार्क कर रही हूँ। अगर आप फोर्टी हिप से ज़्यादा बना रहे हैं तो आप ढाई से लेकर तीन इंच तक जितना भी आपका आए उतना ले सकते हैं। इसके बाद इसको इस कॉर्नर पर इंची टेप रखेंगे और ऊपर की तरफ मिला देंगे। अब इसके अंदर हम अपने क्रॉच की गोलाई देंगे। तो बस यहाँ पर ध्यान रखना है क्रॉच की गोलाई अंदर की तरफ ज़्यादा गहरी ना दें। टांगों के बीच से जो अंब्रेला प्लाजो उठता है वो उसका रीज़न यही होता है कि यहाँ पर आप जो इसकी गोलाई है वो ज़्यादा अंदर की तरफ दे देते हैं इस तरह से। तो इस तरह से बिल्कुल ना दें, ये गलत तरीका है। अगर आप ज़्यादा गहरी देंगे तो आपका ये वाली जो सिलाई वाला पार्ट है ये अंदर की तरफ खींचेगा और साइड से लटकेगा। तो बस हल्की सी गोलाई देते हुए हमने अपने क्रॉच की गोलाई को कट कर लेना है। तो लीजिए इसी के साथ हमारे अंब्रेला प्लाजो की परफेक्ट कटिंग हो चुकी है। इसके बाद हमने stitching करनी है। तो stitching करने के लिए हम इसको ओपन करेंगे। सो यहाँ आप देख सकते हैं इसमें कोई भी जॉइंट नहीं आया है और ये हमारा बिना जॉइंट के कट हुआ है। stitching करने के लिए अब देखिए ये वाले पार्ट की राइट साइड को हम ऊपर रखेंगे, यानी सीधी साइड ऊपर है। अब इसके ऊपर हमने दूसरा वाला पार्ट रखना है। सो इसकी जो रॉन्ग साइड है वो हम ऊपर रखेंगे, राइट साइड अंदर की तरफ रहेगी, यानी दोनों की सीधी तरफ हमने अंदर रखना है। अब क्रॉच की साइड से हम आधा इंच का दबाव लेकर सिलाई कर देंगे। तो यहाँ पर मैं दो सिलाई करूँगी ताकि ये अच्छे से मजबूती से लग जाए। इसके बाद मैंने यहाँ पर देखिए बेल्ट कट कर ली है। सो स्लीव कट करने के बाद जितना भी मेरा फैब्रिक बचा था इसमें से मैंने ये तीन पट्टियाँ कट कर ली हैं। मैं इसमें इस तरह से जॉइंट लगाऊंगी कमर की गोलाई के हिसाब से जितनी भी लेंथ होगी, और उसके बाद हम इसको जॉइंट कर लेंगे। तो ये पट्टी मैंने चार इंच पर कट की है और लगभग डेढ़ इंच की मेरी इलास्टिक है, तो इसमें ये जो बेल्ट है वो अच्छी तरह से बन जाएगी। सो सभी पट्टियों को पहले मैं जॉइंट कर लूँगी, उसके बाद हम अपने प्लाजो की कमर से इसको जॉइंट कर लेंगे। तो ये इस तरह से आ जाएगा। तो यहाँ देख सकते हैं आप, क्रॉस सिलने के बाद मैंने पट्टी जॉइंट की, उसके बाद मैंने यहाँ पर दूसरा क्रॉच भी जॉइंट कर लिया। सो अब हम इसको इस तरह से फोल्ड करेंगे, यानी दोनों लेग अलग अलग हो गई हैं। इसके बाद हमने इसकी बेल्ट में इलास्टिक इंसर्ट करनी है। सो इलास्टिक के लिए यहाँ आप देख सकते हैं मैंने डेढ़ इंच चौड़ी इलास्टिक ली है और इलास्टिक की जो लंबाई है वो हम अपनी कमर के हिसाब से लेंगे। जितनी भी हमारी कमर की गोलाई है उससे चार से पाँच इंच कम लेकर हमने इलास्टिक की लेंथ कट कर लेनी है। तो जिस साइज़ के लिए भी बना रहे हैं आप देख लीजिए। इसके बाद हमने इलास्टिक के दोनों सिरों को एक दूसरे के साथ इस तरह से सिल लेना है और नेफा फोल्ड करते हुए हैंड टू हैंड हम इसके अंदर इंसर्ट कर देंगे। पहले एक सिलाई नीचे लगाएंगे नेफा फोल्ड करते हुए, उसके बाद इलास्टिक डालने के बाद हम इसके बीच में एक सिलाई लगा लेंगे ताकि जो हमारी इलास्टिक है नेफे के अंदर ना फोल्ड हो। तो इस तरह से हमारी ये बेल्ट रेडी हो गई है। इसके बाद अब हम इसको रॉन्ग साइड में टर्न कर लेंगे। इसकी राइट साइड अंदर की तरफ रहेगी। अभी बीच वाला जो हमारा फैब्रिक है इसको मिलाते हुए दोनों लेग को फिटिंग लगा लेंगे। सो ये इस तरह से आप देख सकते हैं मैंने यहाँ पर अंदर वाली सिलाई लगा ली है। ये हमारी इनर वाली सिलाई है जो इनर लेग में आएगी।
अब हमने इसका जो घेरा है वो फोल्ड करना है। सो यहाँ घेरा आप मशीन के साथ भी फोल्ड कर सकते हैं। क्वार्टर इंच फैब्रिक को डबल फोल्ड करते हुए किनारे पर एक सिलाई लगा लेंगे। सो यहाँ से इस तरह से देख सकते हैं आप, क्वार्टर इंच हल्का सा फोल्ड करेंगे और बस किनारे किनारे पर हमने सिलाई लगानी है। इससे प्लाजो का जो घेरा है वो परफेक्टली फोल्ड हो जाएगा। सो, अगर आप चाहे तो मशीन से भी फोल्ड कर सकते हैं या फिर आप मेरी तरह प्लास्टिक थ्रेड से पिको भी कर सकते हैं। सो, अगर आपको घेरे में करल चाहिए मेरे प्लाजो की तरह तो उसके लिए आपको प्लास्टिक थ्रेड से पीको करानी होगी। जैसा कि आप वीडियो में देख सकते हैं मैंने प्लास्टिक थ्रेड से पीको करा ली है और इसका नीचे से जो कर्ल हैं वो बहुत ही अच्छे से आए हैं। ये पीको मैंने बाहर कराई है, जल्द ही मैं पीको मशीन ले लूँगी तो मैं आपको बताऊँगी प्लास्टिक थ्रेड से पीको कैसे कर सकते हैं और उस मशीन का पूरा रिव्यू दूँगी। सो फ्रेंड्स, यहाँ आकर हमारी वीडियो कंप्लीट होती है। उम्मीद करती हूँ आपको वीडियो अच्छे से समझ आई होगी और पसंद भी आई होगी और आपने अब तक वीडियो को लाइक कर दिया होगा। सो चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में कुछ नए आइडियाज़ के साथ। तब तक के लिए bye, take care, thanks for watching this video.